पाकिस्तानी सेना पूर्वी पाकिस्तान की सुरक्षा के लिए भारत की पश्च्रमी सरहदों पर हमला किया जाए ताकि भारती सेना उस तरफ बुलच जाये और वो पूर्व में दखल ना दे सके उन्हें लग रहा था कि इस तरह से भारत के पास ऐसे साधन नहीं बचेंगे कि वो पूर्वी पाकिस्तान के इलाखों पर कब्जा कर सके काफी मुश्किल चुनोती का सामना करना पड़ा उन्हें पाकिस्तानी टैंक्स जो जैसल मेर जाने वाली सडक पर था और वो आगे बढ़ती पाकिस्तानी सेना के निशाने पर था मगर भारत के मिलिटरी कमांडर्स ने 23 पंजाब की आलफा कंपनी में थे उन्हें लौंगेवाला के उस सरहदी पोस्ट पर अक्तूबर 1971 में भेजा गया था लौंगेवाला की एहमियत इसलिए भी ज्यादा थी कि वो रामगड लौंगेवाला और साधेवाला जाने वाली सडकों के टी जंक्शन पर था और अगर पाकिस्तानी सेना लौंगेवाला पार कर लेती तो बड़ी आसानी से जैसल मेर तक पहुँच जाती जब मेजर चांदपुरी ने लौंगेवाला पोस्ट की कमान संभाली तो उनके साथ सिर्फ सौ जवान थे और उनके डेप्यूटी थे एक युवा लेफटेनें जो उनके कमपनी आफिसर थे उनके अलावा वहां कुछ बहादुर और दिलेर जेसी ओज और एनसी ओज भी थे जो किसी भी आमी यूनिट में जूनियर लीडर होते हैं बात जहां तक हत्यारों और एम्यूनिशन की थी तो भारती असिना के इंफंट्री के जावाजों के प और एंटी टैंक माइन्स भी थे और एक ऐसी टीम भी जो वो बारूदी सुरंगे पिछा सके इन हत्यारों के दम पर ही मेजर चांद्पुरी ने अपने जवानों के साथ उस राज पाकिस्तानी हमले का करारा जवाब दिया जबकि उनके मुकाबले पाकिस्तानी सेना की पाकिस्तानी मीडियम आर्टिलरी की रेंज 25 किलोमीटर थी इसलिए उसने अपनी वाई उसेना को उस वक्त एक्टिवेट नहीं किया थी चांद्पुरी अपनी पोस्ट के एक-एक टिकेट में जागर अपने जवानों का होसला बढ़ाने लगे और उन्हें पोस्ट पर चारों तरफ से हो रहे पाकिस्तानीयों के हमलों का मूँ तोड जवाब देने के लिए उतसाहित करते रहें चार और पांच दिसंबर सन 1971 की पूरी राथ मेजर कुलदीब चांद्पुरी और उनके साथ-साथ 23 पंजाब के उनके दिलेर जवानों पर पाकिस्तानियों ने जबरतस्त दबाव बनाये रखा उसके अलावा मेजर चांद्पुरी और उनके जवानों पर पाकिस्तान की आरथिलरी सीधे गोलाबारी कर रही थे और मोटर्स दाग रही थे और ये हमले वो टैंक्स और आमर्ड वहिकल्स से कर रही थे लेकिन भारतिय सेना ने हार नहीं माने